नमस्कार, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से विद्याकुलम ऑनलाइन क्लासेस में। तो अब से ऐसा करते हैं कि किसी भी एक टॉपिक को पकड़ते हैं और उसको पूरा कंप्लीट करा देते हैं, जिससे उससे संबंधित क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है तो आप लोग गोली की रफ्तार से उसको उड़ा कर गए हैं। तो आज की क्लास में हम लोग देखेंगे बड़ी, छोटी, टेढ़ी, मेढ़ी, विकलांग जितने भी टाइप की भिन्न होती हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सब मैं आपको बताता हूँ। आज की क्लास में ये जानेंगे कि उचित अनुचित भिन्न क्या होती है और इससे संबंधित कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि भिन्न यानी फ्रैक्शन होता क्या है। फ्रैक्शन क्या होता है? जब एक डंडी खींच के कोई संख्या ऊपर लिखी जाती है, कोई संख्या नीचे लिखी जाती है, तो उसे बोलते हैं भिन्न। और जो संख्या ऊपर लिखी जाती है उसे बोलते हैं अंश और नीचे वाली को बोलते हैं हर। इंग्लिश में बोलते हैं न्यूमरेटर और नीचे वाली को इंग्लिश में बोलते हैं डिनोमिनेटर। तो देखिए, proper fraction इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? उचित भिन्न। और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को हिंदी में बोलते हैं अनुचित भिन्न। तो समझो जरा, उचित भिन्न होता क्या है। जब संख्या अंश बट्टे हर के फॉर्म में लिखी होती है तो ये हमको पता है कि भिन्न होता है। जब हर बड़ा हो, जब क्या हो, हर बड़ा हो, तो वो कहलाती है उचित भिन्न। बस इतनी सी बात है। जैसे इसमें देखिए तीन और चार में से कौन बड़ा है? नीचे वाला बड़ा है ना। तो जब नीचे वाला बड़ा होता है तो ये होती है उचित भिन्न यानी proper fraction. इन दोनों में से देखिए ऊपर वाला बड़ा है कि नीचे वाला बड़ा है, तो सत्रह बड़ा है, तो ये हो गया कौन सा? proper fraction यानी उचित भिन्न। तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होगा? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होगा जब नीचे वाला छोटा हो, यानी जब हर छोटा होता है तो वो क्या होता है? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन यानी अनुचित भिन्न। जैसे सात और तीन में देखिए तीन नीचे वाला छोटा है तो ये हो गया इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। पाँच दो नीचे वाला दो छोटा है तो ये हो गया इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। उन्नीस सत्रह नीचे वाला सत्रह छोटा है तो ये हो गया इम्प्रॉपर फ्रैक्शन यानी अनुचित भिन्न। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे ये समझ लीजिए कि जैसे ऊपर लिखा है बहू और नीचे लिखा है सास, तो ऊपर वाला ये अंश है और नीचे वाला क्या है? हर है। अब आप समाज की तरह से बिल्कुल सोच लीजिए यहाँ पर। अब सास का पावर ज़्यादा है, सास का पावर अगर ज़्यादा है तो बगल वाली पड़ोसी भी कहेंगे हाँ बहुत अच्छी बहुरिया है उनकी, सब सुनती है, तो ये उचित माना जाता है। समाज में कैसा माना जाता है? उचित माना जाता है। तो इसे हम बोलते हैं proper fraction यानी उचित भिन्न। जब हर ज़्यादा होता है, यही तो हमने बोला, जब सास का पावर ज़्यादा होता है, हर ज़्यादा होता है, तो उसे उचित भिन्न बोलते हैं। और जब देखिए बहू जब ज़्यादा बोलने लगती है और सास से ऊपर, तो जब बहू का पावर बढ़ने लगता है तब इसे समाज में बोलने लगते हैं अनुचित है, ये गलत है भाई, ये इम्प्रॉपर है, तो अनुचित भिन्न से बोलने लगते हैं। तो यही देखिए समाज में जो कुछ चीज़ें होती हैं यही सब गणित होता है। अब चलते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ देखिए जरा, छोटी भिन्न बड़ी भिन्न ये निकालने से संबंधित आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये proper fraction को लेकर ही पूछे जाते हैं। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को लेकर के आपसे छोटी बड़ी भिन्न निकालने को नहीं पूछेगा। भिन्न छोटी है या बड़ी, ये पता लगाने के लिए केवल दो ही प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, दो से ज़्यादा कोई नहीं बन सकते। पहला ये है कि अगर अंश और हर का अंतर बराबर होगा या तो, या फिर अंश और हर का अंतर बराबर नहीं होगा, दूसरे से तीसरा कोई क्वेश्चन नहीं बन सकता। तो हम बढ़ते हैं अपने पहले पॉइंट की तरफ, जब अंश और हर का अंतर क्या हो, बराबर हो। अब देखो यहाँ पर ये ऊपर वाला क्या होता है अंश, नीचे वाला क्या होता है हर। तो जब इनका अंतर यानी डिफरेंस कर लो, घटा लो, आठ में पाँच गया कितना बचा तीन, इसमें भी देखो पाँच में दो गया कितना बचा तीन, इसमें भी देखो दस में सात गया तीन। तो जब ये अंतर जो है बराबर हो ना, तो जो संख्या ऊपर बड़ी होगी इन सब में से वो भिन्न बड़ी होगी, और जो सबसे छोटी होगी वो भिन्न भी छोटी होगी। अब आप बताइए पाँच दो और सात में सबसे बड़ा नंबर कौन लिखा है? तो आप कहेंगे सर सात लिखा है, तो ये भिन्न सबसे बड़ी हो गई। तो सबसे बड़ी भिन्न कौन? सात बटे दस। और सबसे छोटी कौन? तो पाँच दो सात में सबसे छोटा नंबर कौन लिखा है? दो लिखा है। तो आप कहेंगे कि ये छोटी भिन्न हो गई दो बटे पाँच। यहाँ पर देखिए पंद्रह है उन्नीस है, तो हम अंतर निकालेंगे। अंतर कितना है? नौ में पाँच गया बचा चार। यहाँ पर देखिए सत्रह इक्कीस है, अंतर कितना है? चार। यहाँ पर देखिए नौ में पाँच गया कितना बचा? चार। तो जब अंतर बराबर हो तो हमने क्या बताया, जो ऊपर बड़ी लिखी होगी वो भिन्न बड़ी होगी। तो जो ऊपर बड़ी लिखी होगी पंद्रह सत्रह पाँच में कौन बड़ा लिखा है? सत्रह बड़ा लिखा है, तो ये भिन्न भी बड़ी भिन्न होगी। तो सत्रह बटे इक्कीस ये बड़ी भिन्न होगी। अब सबसे छोटी हम पूछ लें तो सबसे छोटा नंबर कौन सा ऊपर लिखा है? सबसे छोटा लिखा है पाँच, तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी होगी? पाँच बटे नौ होगी। ये बात समझ में आई। अब चलिए देखिए ये क्वेश्चन खुद से बनाइए पहले, क्या है सबसे छोटी भिन्न, यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है, तो बताइए जरा यहाँ पर। तो देखिए अंतर कितना है यहाँ पर? सात है। यहाँ पर घटाइए कितना अंतर है? सात है। और यहाँ पर भी घटाइए अंतर कितना है? सात है। तो जो ऊपर सबसे छोटा लिखा होगा वो भिन्न सबसे छोटी होगी। तो बीस पंद्रह सोलह, इनमें सबसे छोटा कौन सा लिखा है? पंद्रह लिखा है, तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी हो गई? पंद्रह बटे बाईस। ऐसे आपका आंसर आ जाएगा। दूसरे प्रकार का प्रश्न क्या बन सकता है? दूसरे प्रकार का प्रश्न बन सकता है कि जब अंश और हर का अंतर बराबर ना हो, यही दो प्रकार के ही केवल प्रश्न बन सकते हैं, तीसरा कोई प्रश्न एग्जाम में नहीं बन सकता। तो इस दूसरे प्रकार के प्रश्न को हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।